नमस्कार दोस्तों गार की क्लासेज में आपका स्वागत है अब बात करते हैं जैसे कि क्वारी जा रही थी और बताया गया था कि बुक्स के बारे में डिस्कुशन क्या दाएगा तो मैंलिये क्वेरी जा रही थी की बुक्स कौन से पढ़ें जिसे नेट का सिलेवर सकावर हो जाये तो नेट क्वालिफाइंग एकिजाम है नेट क्वालिफाइग हो जाती है तो elles को दो ARE नहीं हो पाती है या किसी ने झाल से बाता प्ञवरिवे jiva क्वार दो ट कारे तो अपने सिल्हेबस में इक यूनिट है नवी और दस्वी दो यूनिट है यहां से बीश क्योसान आते हैं भी 20 uldade जो सालिस नंबर के होते हैं ये 20 क्योसाने यह इतने हैं मार्फ का क्योदेर्श रहता है जिसने थोड़े इक्विलिटी, जस्टिस, राइट्स, डेमोक्रेसी, पावर और शिटिजनसिप, फिर है उदारवाद, अनुदारवाद, समाजवाद, माक्सवाद, नारिवाद, पारिश्तितिके वाद, बहु संस्क्रतिवाद और उत्तराधुनिक्ता वाद, ये नए सिद्दानत है, जैसे उदार्समतावाद, जौन वल्ब्स, ड्वरकिनिस में आधाते हैं, ये जो है उदारवाद नारिवाद आ गया, तो उदारवाद की नही नही साथा बनती गई, लोकतांतरिक समाजवाद भी कहीं ना कहीं उदारवाद का पुठ है उसमें भी, तो ये जो नए सिद्दानत ह यहां यहां यह 1970 के बाद माए हैं उत्तर आधुनिकताबाद को ले लीजिए ने सिद्दानतों में प्वसंद किस टाइब सरा जाते हैं जिसने ठोड़ी भी तैयारी की है तो उसको यह ऐसा लगा है कि नए सिद्दानता रहें कहां से आ कहां से पढ़े हैं नहीं पढ़े हैं फ़रा से इतना सा confusion रहता है तो इसके लिए आप पहले RPSC के तीन पेपर बताऊंगा आपको एक तो R.A.S. 2012 का पेपर प्री का पॉलिटिकल साइंस का उसे मैं सब्जेक्ट रुआ करते थे तब की बात बता रहा हूँ 2013 का स्कूल लेक्षर का एक्जाम 2014 का कॉलेज लेक्षर का एक्जाम और 2018 का स्कूल लेक्षर का एक्जाम ये RPSC की साइट भी आपको ये पेपर मिल जाएंगे इसमें ज्यादा तो जो क्योसंस थे वो 1970 के बाद में डवलप हुए सिद्दान्तों से आए हैं तो 1970 के बाद की इनके लिए इस यूनिट को यदि अपने कवर करना है तो दो किताब मैनली पढ़नी है एक तो है O.P. Gaba की Encyclopedia of Political Science ये बहुत हद तक है आपके syllabus के जो नए-ने topics हैं जिनके बारे में अपने को पता नहीं है जानका ही नहीं है उनको भी ये बहुत ही अच्छे शे कवर कर लेती है बुक उनके बारे में अपने को सार्शित द्रिश्टिचे एक बार पता दो जाता है और बहुत ही अच्छे से दिया गया है इसमें दूसरी बुक है समकालिन राजनिती सिद्दान्त ये जोदपुर में जहनारिन व्यास्ट उनिश्टि के दीन है नरेश दादिच पॉलिटिकल संज डिपार्टमेंट के उन्होंने निकाली है इसमें नए सिद्दान्तों को बहुत अच्छे तरीके से दिया गया है नए सिद्दान्त आपके बहुत बड़ी है क्लियर हो जाएंगी ये दो बुक है पहली उनिट के लिए फिर अपने बात बात करते हैं पॉलिटिकल थोट की तो पॉलिटिकल थोट में जिनको अपन वेस्टन पॉलिटिकल थोट बोलते हैं इनके लिए दूसरी उनिट पास्चाते राजनेतिक विचारत एक जगह पे सारे जो थिंकर है वो क्लियर हो जाएं एक जगह पे मिल ऐसा देखो मैंली होता नहीं है फिर भी मैं आपको कुछ बुक बताता हूँ जैसे पास्टा तिराज्टिक विचारा के लिए एक तो आप B.L. फढ़िया की नहीं बुक ले लीजी जो अभी आई है उसने बहुत सारे ठिंकर्श यहां से कवर कर जाएंगे अपने दूसरी पास्टा तिराज्टिक विचारा के लिए ओपी गापा की बुक ले लीजिए यहां पर ग्राम सितक के सिद्दान कापने को मिल जाएंगे इसके लाव उदारवाद की साखा में जो नव उदारवाद में विचारक आते हैं नोजिक, बर्लिन, हेक, फिडमेन इनके बारे में भी यहां पर बहुत अच्छे से डिटेल से दिया गिया है तो यह दो बुक आप ले लीजिए दूसरी उनिट के लिए फिर आपने बात करते हैं इंडियन पोलिटिकल दोट के लिए एक तो डॉक्तर फुकराज जैन की बुक दूसरी ब्हारतिय राजनती विचारक आती है अवस्ति एंड अवस्ति अवस्ति एंड अवस्ति में कहा है कि यह जो थिंकर है जो बढ़नी है या मुहमत इकबाल के लिए तो अपने नेट से मेटरी लेना पड़ेगा एक बाज तो तो ये दो बुके इंडियन पॉलिटिकल थोट के लिए कोई एक आदा थिंकर रहेगा वह अपने नेट से देख लेंगे ठीक है अभी बाकी इन दोनों से मौश्टली कव ये थिंकर और सिद्दान्त बहुत हद तक मिले हुए हैं आपस में जुड़े हुए हैं इस्पेसली सिद्दान्त और पास्चाति राजनितिक विचार हुई दूसरी उनिट है वह आपस में जुड़े हैं थिंकर क्लियर सिद्दान्त क्लियर सिद्दान्त क्लियर थिंकर क्ल फिर अपने बात करते हैं comparative political analysis तुलनात्मक राजनितिक विसलेशन तुलनात्मक राजनितिक विसलेशन के लिए एक तो CB गेना की बुक आती है CB गेना ठीकर जब अपन college lecture के syllabus के बारे में बताऊंगा तो मैं आपको और भी books बताऊंगा जो इसमें तो किया ही cover कर लेती है CB गेना ही enough होती है जो cover कर लेती है और यदि थोड़ी अंग्रेजी आपको समझ में आती है पड़ पाएं यदि तो Andrew Haywood की book आती है तो वो भी आप देख लेजिएगा और एक यहां पे तपन विस्वाल की book तपन विस्वाल की book दोनों book को नाम ये एक है तुलनातमक राजनिती तपन विस्वाल ये तपन विस्वाल साब की book आती है एक सेवी गेना की book आती है तुलनातमक राजनिती की विस्वाल ये पूरे syllabus को बहुत ये अच्छे से cover कर लेती है बाई कुछ नए टाइमिनलोजी जो है वो मैं आपको बताऊं कि अपने को Encyclopedia of Political Science है वहाँ पर भी कुछ topic मिल जाएंगे तुलनातमक राजनिती के जिसे अपना scenario के लिए रोजाएगा तो तुलनातमक राजनिती के विस्वाल साब को आप complete पढ़ ही लेना ये अपने syllabus में हर topic को कही ना कहीं cover कर रही है फिर पांचवी उनिट अपने आती है अंतराश्टी संब्द तो पांचवी और छटवी उनिट के लिए एक इवक है BL पढ़िया बागी यासी जो क्यों सनाते है वो current के से related आते है तो current जी के अपने को regular पढ़ना है इसके लिए आपने हिंदू पढ़ सके हैं तो सबसे better है बाकि देनिक जागरन या देनिक जागरन भी उप्लब नहीं है तो देनिक भासकर का भी लेवल ठीक है देनिक जागरन पढ़िया आप जनसत्ता पढ़िये या जो debate होती है सरोगार जैसे प्रोग्राम, देसानत्र जैसे प्रोग्राम आते हैं उनको आप देखिए राज्य सबापर व invinci가 क्यों संसाते हैं सिनेरियों क्लियर करने क लिए, सिलिबस को cover करने क लिए बियल फडियागी बुक है, ये अपनी दोनों इनिट को cover करती है इंडियांस forayne policy को भी cover करेगी और जो 5 वी unit है उसको भी ये cover करेगी और इंटराश्टि संबन्ध वाली को भी और इंडिया इस forayne policy को भी बहुत ही अच्छे से cover करती है फिर अपने साथवी उनिट की बात करते हैं Political Institutions in India सेवन्थ उनिट और एर्थ उनिट इन दोनों के लिए M. लक्षमिकांद बुक पड़ी है M. लक्षमिकांद से यह कबर करेगी और M. लक्षमिकांद की जो भारती राजविवस्ता है उसके अलावा अपने फिर एम्लक्षमिकांद की एक और भुक लेने पड़ेगी लोक प्रसासन लोक प्रसासन लोक प्रसासन से कुछ टोपिक हैं वो यहां पर कबर करेंगे तो एक लोक प्रसासन वाली भुक है M. लक्oshima मिकांद की एक बाहर तिये राजविवस्ता वाले बुक यह दोनों बुक अपने लेंगे तो 7th, 8th, 9th और 10th यह 4 यूनिट कवर करती हैं यह दो बुक फिर अपने यहाँ पर एक चीज़ और बताऊंगा कि यह जो 5th यूनिट, 6th यूनिट, 7th यूनिट, 8th और 9th, 10th यहाँ से current के क्योशंस जो latest government के policies होती है या कोई बिल होते हैं, राजव्य सबा लोग सबा में जो आई होते हैं उनके बारे इंब यह क्योशंस पूशता है current से कविलेट करके क्योशंस पूशता है तो यहाँ पर अपने को current scenario को ध्यान में रखना है government policies, PIV news और राज्य सवा, लोग सवा इनमें कौन से विधेक आ रहे हैं कौन सा अधिनियम बन चुका है क्या क्या provisions हैं यहां से बहुत सारे questions आ रहे हैं और especially truth how इन 18 के बाद के बेपर आप देखोगे तो यहां से questions मिल रहे हैं बाकी यह qualifying exam है negative marking इसमें नहीं होती है आप को पता है इस बारे में तो यहां पर आप यही इतनी साथ चीज़े पढ़ लेते हैं concept के लिए हो जाते हैं तो net easily निकल जाता है और अब तक यही नेट निकल जाए GRF नहीं निकल पा रही है तो उसका reason यही है यह आप खुद से पूछिए कि जो 9 और 10 उनिट है उसको अपने कभी तयार नहीं किया या फिर अपने first paper में कही न कहीं कमी रह रही है बाकी जनरल category को छोड़ दीए जनरल में boys को छोड़ दीजिए बाकी SC, HT, OBC और जनरल की महीला इनकी cut-off आप देखिए 45, 50, 45, 50 तक जा रही है जबकि जनरल की 60 तक जाती है और GRF के लिए 68, 69 तक percentage चली जाती है तो थोड़ा सा आप तयारी कर लोगे तो easily इसमें हो जाता है फिर मैं आपको यह कहूँगा कि net निकालने का purpose अपना है college lecturer के preparation करना assistant professor के preparation करना या PhD करना MFIL करना यनि research की exam है ये तो बहुत सारी books को जितने books आप पढ़ेंगे उतने अपने concept के लिए होते जाते हैं अलग-अलग books से एक ए topic को पढ़िए जैसे तीन book अपने पास में topic ले लिया उदारवाद तो उदारवाद को आप तीन books से clear केजिए आप उदारवाद बहुत अच्छे से clear होदाएगा यह दी हैं तो बाकि नेट के लिए तो अपने पास में इतनी books है नफ है और college lecturer के लिए मैं बहुत ही बड़ीया तरीके से और भी books आपको बताऊंगा next Sunday तक को वो वीडियो आपके पास में आजाएगा Thanks